हेलो दोस्तों, स्वागत है आपसे कि मेरे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में 5th semester वाले बच्चों के लिए बात करेंगे कि आपका 5th semester का Examination Form कब भरवाया जाएगा और 5th semester की Exam Date क्या है और कितनी फ़ीस लगेगी Examination Form भरने की। ठीक है, तो फीस भी इसमें लगने वाली है, तो कितनी लगेगी ये सारी चीज़ें इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ। तो पहले तो मैं आप सबको बता देता हूँ कि आपकी Exam Date क्या है 5th semester वाले बच्चों की। तो अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से अकेडमिक कैलेंडर रिलीज़ किया गया है, जिसमें बताया गया है कि आपकी Exam Date 13 दिसंबर रहने वाली है। ठीक है, 13 दिसंबर आपकी Exam Date रहने वाली है। तो सभी बच्चों के जो एग्ज़ाम है वो 13 दिसंबर से शुरू करवाए जाएंगे। तो एक बार मैं अकेडमिक कैलेंडर भी दिखा देता हूँ आप सबको। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये रहा वो अकेडमिक कैलेंडर जिसमें बता रखा है 5th semester के जो एग्ज़ाम है वो 13 दिसंबर से करवाए जाएंगे। चाहे वो एन सी वेब वाला बच्चा हो, चाहे एस ओ एल का हो, चाहे रेगुलर वाला बच्चा हो, सभी के जो एग्ज़ाम है वो 13 दिसंबर से शुरू करवाए जाएंगे 5th semester के। ठीक है, तो ये चीज़ आप सबकी क्लियर हो गई कि 13 दिसंबर से 5th semester के एग्ज़ाम करवाए जाएंगे। तो अब मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि आपको Examination Form कब भरना होगा। तो जो आपका Examination Form है वो दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है सितंबर या अक्टूबर में। ठीक है, सितंबर या अक्टूबर में आपको Examination Form देखने को मिल सकता है। अब जैसे ही Examination Form आएगा मैं वीडियो द्वारा इन्फॉर्मेशन आप सबको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो जितने भी बच्चे हैं चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना, हर एक अपडेट आपको मिलती रहा करेगी। ठीक है, तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना। तो आपका जो Examination Form है वो सितंबर या अक्टूबर में देखने को मिल सकता है, जिसमें आपको अपने 5th semester के सब्जेक्ट चॉइस करने हैं, 4 सब्जेक्ट, और 4 सब्जेक्ट 6th semester के चॉइस करने होंगे। ठीक है, तो 6th semester के और 5th semester के उसमें आपको अपने सब्जेक्ट चॉइस करने होंगे। सब्जेक्ट चॉइस करने के बाद में आपको पेमेंट करनी होगी। और हाँ दोस्तों, एक और बात बता दूं, अगर कोई बच्चा 5th semester में फ़ेल था तो उसको भी Examination Form भरना होगा, चाहे एक सब्जेक्ट में फ़ेल हो चाहे दो सब्जेक्ट में फ़ेल हो। तो एक सब्जेक्ट में फ़ेल था उसकी भी फीस लगेगी और दो सब्जेक्ट में फ़ेल था उसकी भी फीस लगेगी। ठीक है, तो आपको Examination Form भरना होगा, तभी आपके एग्ज़ाम दिसंबर में करवाए जाएंगे, जो भी बच्चा 5th semester में फ़ेल था। ठीक है, तो फेल वाले बच्चों की बात हो गई। अब जिनका न्यू एडमिशन होगा, जिसमें 5th semester के और 6th semester के सब्जेक्ट आपको चॉइस करने होंगे, तो उसकी फ़ीस कितनी लगेगी ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो आपकी जो फ़ीस है वो 4000 रुपये के आसपास होगी। ठीक है, 4000 रुपये के आसपास आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस होगी, जितने भी 5th semester में बच्चे एडमिशन लेंगे। और ये फ़ीस आपके 5th semester की और 6th semester के एग्ज़ाम की होगी। ठीक है, जो 5th semester में एग्ज़ाम होंगे उसकी और जो 6th semester में एग्ज़ाम होंगे उसकी फ़ीस होगी। दोनों सेमेस्टर की जो Exam Fees है वो 4000 रुपये लगने वाली है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको Examination Form जब भी भरने को दिया जाएगा, जब भी भरते हैं Examination Form, तो 4000 रुपये अपने पास रख के चलना। और अगर किसी बच्चे को एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में 5th semester में फ़ेल किया गया है तो उसकी फ़ीस होगी 1100 रुपये। ठीक है, 1100 रुपये एक सब्जेक्ट की, अगर दो सब्जेक्ट में है तो I think 1500 रुपये के आसपास रहने वाली है। तो पिछली बार एस ओ एल ने इतनी ही फीस काटी थी, उसी के हिसाब से आप सबको बता रहा हूँ जिसको फेल किया गया है 5th semester में या थर्ड सेमेस्टर में। ठीक है, थर्ड सेमेस्टर में फेल हो तब भी आपको बैक की फ़ीस भरनी पड़ेगी, आपके दिसंबर में एग्ज़ाम होंगे। चाहे आप लोग अभी 5th semester में हो और थर्ड सेमेस्टर के किसी सब्जेक्ट में फेल हो तो इसकी भी फ़ीस आपको साथ में देनी पड़ेगी, ठीक है। ये थर्ड सेमेस्टर वाला एग्ज़ाम भी दिसंबर में करवा लिया जाएगा। तो 5th semester में आप लोग एग्जामिनेशन फॉर्म भरोगे, अगर थर्ड सेमेस्टर में किसी में फ़ेल हो तो उसकी भी फ़ीस एक सब्जेक्ट की जाएगी उसी के साथ में चार हज़ार रुपये प्लस, और जिसमें फ़ेल हो थर्ड सेमेस्टर में उसकी फ़ीस अलग से जाएगी, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग। तो यही एक अपडेट थी। अगर कोई दिक्कत या डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पर मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।